हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Mumma's Kitchen में। आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही फेमस Gujarati farsan की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसका नाम है Kapooriya. Kapooriya बनाना बहुत ही आसान है, थोड़ी ट्रिक के साथ उसको बनाना पड़ता है। तो फ्रेंड्स, ये पूरा वीडियो मेरा ज़रूर देखें। बिना ऑयल ये Kapooriya बन सकता है और बहुत ही सॉफ्ट बनता है, बहुत ही स्वादिष्ट है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये रेसिपी शुरू करने से पहले मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी हर नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आप सबको मिलती रहे। Kapooriya का आटा कैसे तैयार करते हैं आप स्क्रीन पर देख सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। Kapooriya बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए है दो कप Kapooriya का आटा। ये आटा जो है मैंने घर पे ही बनाया है, उसको आप बाज़ार से भी तैयार ले सकते हो। थोड़ा सा दरदरा होता है ये आटा। अब यहाँ पर जो है वो प्रॉपर मेज़रमेंट आप ज़रूर फॉलो करें। जैसे खांडवी में प्रॉपर मेज़रमेंट फॉलो करते हैं वैसे ही इसमें प्रॉपर मेज़रमेंट फॉलो करना है। यहाँ पर मैंने लिया है एक कप खट्टा दही। यहाँ पे मैंने दही का यूज़ किया है, आप चाहे तो खट्टी छाछ का भी यूज़ कर सकते हो। और वही कप से मैं तीन कप पानी ऐड करूँगी। ये रेसिपी बनाने में दही खट्टा होना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो उसका स्वाद जो है वो बरोबर नहीं आएगा, बहुत टेस्टी नहीं बनेगा। तो प्लीज़ खट्टा दही या खट्टी छाछ का ही उपयोग करें। अब सारी सामग्री को अच्छे से मिक्स करें, बिल्कुल ही लम्स नहीं रहने चाहिए इसमें। एकदम स्मूथ बैटर हमारा बनना चाहिए। आप देख सकते हो हमारा स्मूथ बैटर बन चुका है। अब उसमें स्वाद अनुसार नमक, आधी टीस्पून हल्दी और एक टेबलस्पून अदरक मिर्ची की पेस्ट डालें। आप जितना तीखा पसंद करते हैं उतना ज़्यादा ऐड कर सकते हो। फिर से एक बार सारी सामग्री को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमारा बैटर जो है वो बहुत अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। अब बैटर को एक नॉनस्टिक पैन में हम लोग ट्रांसफ़र करेंगे। आप चाहे तो हेवी बॉटम वाली कोई कढ़ाई भी ले सकते हो। यहाँ पर गैस की फ्लेम है वो मीडियम पे रखें और बाद में उसको स्लो करनी है। अब बैटर को बिल्कुल छोड़ना नहीं है, स्पैचुला से कांस्टेंट उसको हिलाते रहें और एक ही डायरेक्शन में उसको हिलाना है। ध्यान रखें फ्रेंड्स, बिल्कुल ही गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। अगर आप छोड़ दोगे हिलाना तो तुरंत ही उसमें गुठलियाँ आ जाएंगी। तो ये जो स्टेप है वो प्लीज़ फॉलो करें, नहीं तो आपके जो Kapooriya है वो नहीं बनेंगे प्रॉपर। आप देख सकते हो यहाँ पे मैं कांस्टेंट उसको हिला रही हूँ।
गैस की फ्लेम को मीडियम टू स्लो करते जाएं और बैटर को जो है वो हिलाते जाएं। फ्रेंड्स, जब भी आप Kapooriya बनाओ तब ये प्रोसीजर करने के समय आप दूसरा कोई काम ना करें, सिर्फ Kapooriya का बैटर आप हिलाते जाएं, उसको बिल्कुल ही बीच में छोड़ना नहीं है। सिर्फ आठ से दस मिनट में Kapooriya का बैटर जो है वो गाढ़ा होता जाएगा। आप देख सकते हो Kapooriya का बैटर जो है वो गाढ़ा हो चुका है। अब Kapooriya का बैटर तैयार है कि नहीं वो हम लोग कैसे चेक करेंगे वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। एक चम्मच ले लें, उसको बीच में ऐसे खड़ा करें। अगर चम्मच खड़ा रहता है तो समझिए आपके Kapooriya का बैटर तैयार है। तो अब गैस की फ्लेम बंद कर दे और वही पैन में हम लोग Kapooriya का बैटर को ऐसे स्प्रेड करेंगे ताकि वो जल्दी ठंडा हो जाए। पैन को अब हम लोग नीचे ले लेंगे और सेम प्रोसीजर हम वापस करेंगे। उसको वैसे ही छोड़ना नहीं, नहीं तो ऊपर से वो सूख जाएगा और नीचे से गीला रहेगा। तो उसको वापस एक बार मिक्स करें और वापस उसको स्प्रेड करें। यही प्रोसीजर दो से तीन बार करेंगे तो जो हमारा बैटर है वो बहुत जल्दी ठंडा हो जाएगा। मैं उसको वापस एक बार और स्प्रेड कर रही हूँ। आप देख सकते हो बहुत ही आसान है ये Kapooriya बनाना। सिर्फ उसका बैटर जो है वो परफेक्ट बन जाएगा तो आपका Kapooriya भी बन जाएगा परफेक्ट। अब जब तक ये ठंडा होता है तब तक मैं एक कढ़ाई में दो ग्लास पानी भर के उसको गर्म करने के लिए रखती हूँ और उसके ऊपर मैं स्टीमर रखती हूँ। स्टीमर को थोड़ा ऑयल से ग्रीस कर लेंगे ताकि जो Kapooriya स्टीम करेंगे वो चिपके नहीं। आप देख सकते हो हमारे Kapooriya में मैंने एक ड्रॉप ऑयल नहीं यूज़ किया है Kapooriya बनाने में। अब हमारा बैटर जो है वो अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है तो हाथों में थोड़ा तेल लगाकर Kapooriya के हम लोग रोल बनाएंगे। हाथों में तेल लगाने से Kapooriya जो है हाथों में चिपकेगा नहीं और अच्छी तरह से उसका रोल या जो भी आप शेप बनाना चाहो वो अच्छे से बन सकता है। मैं यहाँ पे दो प्रकार के Kapooriya आपको दिखाती हूँ कैसे बनाने हैं। एक तो ये रोल बनाएंगे, ये देखिए ये ऐसे रोल भी बना सकते हैं। और दूसरा जो Kapooriya का स्टाइल है वो ऐसे जैसे हम लोग मेंदू वड़ा बनाते हैं वैसे ही उसका राउंड बना ले, उसको फ्लैट कर ले और बीच में होल कर ले ताकि Kapooriya जो अच्छे से स्टीम हो सके। अब दोनों प्रकार के Kapooriya रेडी है तो उसको हम लोग स्टीम करेंगे। पानी अच्छे से गर्म हो चुका है तो उसमें सारे Kapooriya को हम लोग सेट करेंगे।
और उसको ढक के कम से कम दस से बारह मिनट उसको स्टीम करना है। ऑलरेडी पके हुए हैं तो उसको ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अब दस बारह मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हो Kapooriya बहुत ही अच्छी तरह से स्टीम हो चुके हैं, बहुत ही फूले फूले बन चुके हैं। आप वैसे ही उसको गर्मा गर्म मूंगफली के तेल और अचार मसाले के साथ सर्व कर सकते हो। यहाँ पे मैं जो रोल वाले हैं उसको ठंडा करके ऐसे पीस में काट लूँगी, छोटे छोटे टुकड़े में मैंने काट लिया है। अब उसको हम लोग छोंक लगाएंगे। छोंक लगाने के लिए यहाँ पे दो टेबलस्पून तेल गरम करना है। एक टीस्पून जितनी राई ऐड करेंगे। आप चाहे तो मिर्ची के टुकड़े भी ऐड कर सकते हैं इसमें। एक टेबलस्पून सफ़ेद तिल ऐड करेंगे। दस से बारह कड़ी पत्ते और थोड़ी सी हींग ऐड करेंगे। छोंक को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब उसमें कटे हुए Kapooriya को ऐड करेंगे और उसको हल्के हाथ से मिक्स करेंगे। ये Kapooriya जो है बहुत ही सॉफ्ट होता है तो उसको हल्के हाथों से ही मिक्स करें। अब यहाँ पे आप गार्निशिंग के लिए हरा धनिया और कोपरा ऐड कर सकते हो। अभी लॉकडाउन चालू है तो मेरे पास कोपरा और हरा धनिया नहीं है तो मैं वैसे बिना गार्निशिंग के सर्व करती हूँ। अब आप देख सकते हो हमारे Kapooriya जो है बहुत ही सॉफ्ट बने हैं, खाने में भी वो बहुत ही टेस्टी है। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना और आपको मेरी ये गुजराती Kapooriya की रेसिपी कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। फिर मिलती हूँ ऐसे ही नई रेसिपी के साथ। तब तक happy cooking from Mumma's kitchen.